हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरी रसोई में। तो चलिए आज बनाते हैं कद्दू की खट्टी मीठी लाजवाब सी सब्जी। इसके लिए मुझे चाहिए एक कद्दू, जिसे मैंने आधा काट के ले लिया है और ये कद्दू थोड़ा सा पका हुआ लग रहा है। हमें ऐसा ही कद्दू चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो जैसा आपके यहाँ मिले आप ले लें। और अब ये देखिए, इसका ऊपर का ये जो बीज है ये हमें नहीं चाहिए, ये बहुत हार्ड होता है, इसे हम निकाल लेंगे। और ये छिलका भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए, छिलका इस तरह से दबाने से ये टूट रहा है। ये छिलका भी मुलायम है, इसलिए हम इसका छिलका नहीं उतारेंगे और ऐसे ही हम कद्दू को कट कर लेंगे। और इतना बड़ा पीस हमें चाहिए ताकि कद्दू बहुत गले ना। और ये देखिए, कच्चा आम है, इसे भी हम छील कर इसे भी कट कर लेंगे। और इस तरह से अब ये हींग है, इसका हम पानी डालकर इस तरह से हींग का पानी बना लेंगे। और ये सब्जी के लिए हमें कुछ मसाले चाहिए, हरी मिर्च, लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मेथी, नमक और काला नमक। और अब कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। दो चम्मच मैंने तेल डाल लिया है। और अब इसमें मेथी और लाल मिर्च का तड़का देंगे। इसे हम लाल होने देंगे। और अब ये देखिए लाल हो चुका है। अब इसमें मैंने जो लहसुन और अदरक का पेस्ट लिया था उसे डालकर हम इसे अच्छे से भूनेंगे। और अब जब ये हमारा भून चुका है तो इसमें हम कद्दू को इस तरह से डालकर मिक्स कर देंगे मसालों के साथ में और इसे चलाएँगे। अब इसमें हम जो सूखे मसाले थे, धनिया, हल्दी और नमक स्वाद के अनुसार डालकर सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और इस तरह से चलाते हुए पाँच मिनट के लिए इसे ढक देंगे। पाँच मिनट के बाद ये देखिए कद्दू हमारा आधा पक चुका है, पूरा पका नहीं है, आधा पका है और थोड़ा सा पानी भी छूट रहा है। ये देखिए अब इसी स्टेज पर हम इसे बीच में इस तरह से जगह बनाते हुए जो कच्चे आम थे और हरी मिर्च के जो टुकड़े थे लंबे काट के रखे थे उसे इस तरह से काट इस पर डाल देंगे और इस तरह से इसमें बंद कर देंगे और फिर ढक्कन खोलेंगे तो उसे तीन मिनट के बाद। और ये हमारी कच्ची कैरी पक चुकी है। अब इसे हम फिर से चलाएँगे और इस तरह से इसे चलाते हुए अच्छे से हम भून लेंगे। अब इसी स्टेज पर हम इसमें थोड़ा सा काला नमक, गुड़ और कश्मीरी लाल मिर्च तीनों चीज़ों को मिलाकर अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। कश्मीरी मिर्च मैंने कलर आने के लिए डाला है, आप चाहे तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, मुझे ज़्यादा तीखा नहीं चाहिए। और अब ये देखिए दो मिनट के लिए मैंने फिर से ढक्कन लगा दिया था और अब ये सब्जी हमारी रेडी है। इसी स्टेज पर हम इसमें हींग का पानी डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ये देखिए सब्जी बिल्कुल हमारी पक चुकी है। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और सब्जी की प्लेटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोज आपको मिल सकें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.